हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। गर्मी का मौसम आ गया है और इस समय nenua जो है ये मार्केट में बहुत ही मिलते हैं। ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए आज हम लोग बनाते हैं nenua और चना दाल की बहुत ही टेस्टी सब्जी। तो इसके लिए हम चना दाल को पहले पानी में अच्छे से भिगो लेंगे। इसको कम से कम दो घंटा पहले हम भिगो लेंगे। इसके बाद हम nenua लेंगे, उसे पहले अच्छे से हम धो लेंगे। इसके बाद इसका जो छिलका है इसे हम उतार लेंगे। छिलका उतार लेने के बाद इसके ऊपर और नीचे का जो हिस्सा है उसे हम काट कर अलग कर देंगे। तो इसी तरह सभी nenua को हमें छील लेना है और इसके बाद इनको फिर से एक बार अच्छे से धो लेना है। तो अब हमें nenua को कट करना है, तो इसके लिए इसे एक बार बीच से इस तरह से दो भाग में काटेंगे और इसके बाद इसे इस तरह से पतला पतला हमें स्लाइस करना है। तो इसी तरह सभी nenua को हम काट लेंगे। आप लोग nenua को क्या बोलते हैं ये आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा। हमारे यहाँ इसे nenua कहा जाता है। तो सारे nenua जो है वो कट हो गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। तो प्याज भी हमें कट कर लेना है। तो यहाँ मैं दो प्याज ले रही हूँ और उनको भी इस तरह से मैं पतला पतला काट ले रही हूँ। अब इसके बाद एक कढ़ाई में हम सरसों का तेल डालकर गरम करेंगे और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे सूखी लाल मिर्च। इसको इस तरह से बीच से दो भाग में तोड़कर डालेंगे और फिर इसमें हम डाल देंगे मेथी। इस सब्जी में मेथी का तड़का लगाने से ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मेथी जब अच्छे से तड़क जाए तो इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे प्याज। प्याज को हमें अच्छे से भूनना है। तो यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और नमक डालकर प्याज को हम तब तक भूनेंगे जब तक प्याज जो है वो हल्का गुलाबी ना हो जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज जो है ये गुलाबी हो गया है। तो इसके बाद इसमें हम फूले हुए जो चना दाल है उसको डाल देंगे। चना दाल को प्याज के साथ हम एक मिनट तक भून लेंगे। यहाँ पर हम थोड़ी सी हल्दी भी डाल देंगे ताकि हल्दी भी अच्छे से भून जाए। इसे लगभग एक मिनट भून लेने के बाद इसमें हम nenua डाल देंगे। इसके बाद हम सब्जी को थोड़ा सा चलाएंगे और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे बिल्कुल थोड़ा सा नमक। ध्यान रहे nenua जो है ये गल कर बहुत ही थोड़ी सी हो जाती है, इसलिए इसमें नमक हम बहुत ही कम डालेंगे। तो इसको अच्छे से भून लेंगे दो मिनट के जैसा और फिर इसके बाद इसमें हम एक कप के जितना पानी डालेंगे। वैसे तो इस सब्ज़ी में बहुत ही पानी छूटती है, लेकिन शुरू में हम एक कप के जितना पानी डाल देंगे ताकि ये सटे नहीं, क्योंकि इसे हमें ढककर पकाना है। तो इसके बाद इसमें हम ढक्कन लगा देंगे और आंच को हम मीडियम रखेंगे और फिर इसके बाद इसे इसी तरह हम धीमी आंच में पकाएंगे।
बीच में एक बार हम ढक्कन हटाकर चेक कर लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सब्जी जो है वो कितनी गल गई है और इससे कितना पानी छूटा है। तो अभी हमें इसे और भी अच्छी तरह से पकाना है, तो इसे हम फिर से ढक देंगे और धीमी आंच में इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक चना दाल जो है वो एकदम अच्छे से पक नहीं जाता है और nenua जो है वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती है। और जब ये सब्ज़ी अच्छी तरह से पक जाए तो इसके बाद हम डाल देंगे थोड़ी सी चीनी और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा घी। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। जब भी आप nenua ki sabji बना रहे हो तो आप इसमें घी ज़रूर डालिए, इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। और लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी nenua और चना दाल की सब्जी बनकर तैयार है, जो कि बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही हेल्दी है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। बहुत कम सामान से ये सब्जी बन जाती है। तो आप भी मेरे इस तरीके से एक बार इस सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर recipe पसंद आए तो please like, share and subscribe. Thank you.